हे गाइस, इस वीडियो के अंदर baby boy hone ke पूरे चार लक्षण के ऊपर बात की जाएगी। ये जो लक्षण है वो बहुत आसानी से हमारे शरीर के कुछ अंगों में नज़र आने लगती है। कब नज़र आती है? जब ये baby boy होते हैं। और ख़ासकर बात किया जाए मूड में चेंजेस के ऊपर, आप क्या सोचती हैं, किन चीज़ों को लेकर आपके अंदर बहुत ज़्यादा जिज्ञासा चलती है, इन सारे पॉइंट्स के ऊपर मैं इस वीडियो में बात करूंगी। कुछ सब्सक्राइबर के मैं अपनी इन सब के एक्सपीरियंस को बताने वाली हूँ, जिससे बहुत हद तक आपको ये अंदाज़ा लग जाएगा कि baby boy के समय में कौन-कौन सी जो चीज़ें होते हैं और वो लक्षण होते हैं वो आसानी से सभी को दिखने लगते हैं। सो हे गाइस, मैं हूँ आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं प्राइम मॉम ब्लॉग। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और डेली डेफिनेटली कमेंट कीजिएगा, मैं आप सबके कमेंट का इंतज़ार करती हूँ। यहाँ हम बात करते हैं परिवर्तन की। वैसे तो हार्मोन्स की वजह से ढेर सारे परिवर्तन आते हैं शरीर के अंदर, लेकिन उन फेमस चार परिवर्तन के ऊपर ही सिर्फ यहाँ पे बात की जाएगी। पहली चेंजेस जो होती है, ऐसा ओल्ड वाइफ्स बताती हैं कि अगर महिला को preganancy के शुरुआती समय में ज़्यादा से ज़्यादा वॉमिटिंग हो रही है तो ये baby boy का कनेक्शन होता है। बट रियलिटी ये है कि वॉमिटिंग होना, आपका खाना ठीक से डाइजेस्ट नहीं होना और थोड़ी सी आपकी पाचन की जो प्रक्रिया है वो स्लो हो जाती है, ये सब कुछ हार्मोन्स की वजह से होता है, ना कि बेबी गर्ल या बॉय के कारण। सेकेंड पॉइंट के ऊपर बात करते हैं, preganancy के शुरुआती समय में ये भी देखा जाता है किसी महिला को मीठा खाना पसंद आता है, किसी को नमकीन खाना। तो ओल्ड वाइफ्स बताती है कि अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करती हैं तो इस केस में ये देखी गई है चीज़ें कि आपको बेबी गर्ल होने वाली है। वहीं अगर आप नमकीन या तीखी चीज़ें खाती हैं तो इसे baby boy से कोरिलेट किया जाता है, जबकि ये पूरी तरीके से सच नहीं है। हमारा वही खाने का मन करता है preganancy में जिन पोषक तत्वों की कमी होती है। अगर आपको शरीर में वीकनेस है, कमजोरी है, तो आप मीठी चीज़ें ज़्यादा खाओगे। और वही अगर शरीर में सोडियम की कमी है तो नमकीन तीखी चीज़ों की तरफ ऑब्वियस ही है आपका मूड जाएगा। नेक्स्ट गाइज, हम थर्ड पॉइंट के ऊपर बात करते हैं। यहाँ ये चीज़ें देखी जाती है कि अगर प्रेग्नेंट लेडी के चेहरे पे बहुत ज़्यादा ग्लो आ रही है, यानी कि वो पहले के कंपैरिजन में ज़्यादा खूबसूरत दिख रही है, तो ओल्ड वाइफ्स बताती हैं कि ये अक्सर बेबी गर्ल के समय में होता है। वही अगर आपका चेहरा थोड़ा भी डल दिखता है तो ये बॉय का संकेत माना जाता है, जबकि ये पूरी तरीके से सच नहीं है। आप एक अच्छी डाइट लेते हो preganancy के अंदर और आप अपने आप को थोड़ा हैप्पी रखना चाहते हो, इस केस में चेहरे पे ज़्यादा से ज़्यादा ग्लो आना नॉर्मल सी बात देखी गई है।
फोर्थ पॉइंट के ऊपर बात करते हैं। ओल्ड वाइफ्स बताती हैं कि अगर कमर में ज़्यादा दर्द रहती है preganancy के किसी भी मंथ में तो ये तभी होता है अगर जब आपको बॉय, आपने बॉय कंसीव किया है। वही अगर नाभि के निचले हिस्से में दर्द रहना ये बेबी गर्ल के लिए माना जाता है, जबकि ये पूरी तरीके से सच नहीं है। किसी किसी महिला को दोनों ही अंगों में, चाहे कमर हो या पेट का निचला हिस्सा, दर्द रहती है। वहीं किसी महिला को किसी एक अंग में रहती है। जैसे मैंने एक्सपीरियंस किया, मुझे पेट के निचले हिस्से में ज़्यादा से ज़्यादा दर्द थी। तो सभी महिलाओं का अलग-अलग अपना एक्सपेरिमेंट होता है, वो चीज़ों को एक्सपीरियंस करती हैं। अब गाइज यहाँ पे एक चीज़ मैं कहना चाहूँगी, चाहे बेटा हो या बेटी, दोनों को आप समान प्यार और अधिकार दीजिए। और साथ में ये चैनल और ये वीडियो जेंडर प्रेडिक्शन का बिल्कुल भी बढ़ावा नहीं देता है। Thanks for watching, तब तक के लिए बाय बाय।